नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बेरोजगारी वो कलंक जिसके कारण आज Bihar बदनाम है। बचपन से हमने और आपने एक कहावत सुनी होगी, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब। लेकिन ताजुब की बात यही है कि आज डिग्रीधारी बेरोजगारों की संख्या भी तेजी से बढ़ती जा रही है। Bihar एक ऐसा राज्य है जिसने अपने साथ कई ऐतिहासिक धरोहर को तो समेटा है, लेकिन जब बात Bihar और देश के भविष्य की आती है तो Bihar आज भी पिछड़े राज्यों में शुमार हो जाता है। यही कारण है कि Bihar में रोजगार के अवसर तलाश रहे युवाओं को रोजगार देने के लिए Bihar सरकार लगातार प्रयासरत है। इसी कड़ी में अब Bihar सरकार ने कई जिलों में रोजगार मेले का आयोजन तो किया ही है, इसके अलावा विभिन्न सरकारी योजनाओं के तहत युवाओं को रोजगार का मौका भी उपलब्ध करवाने की कोशिश की जा रही है, जिसमें तुरूप का पत्ता युवा उद्यमी योजना साबित होगा, जिसके तहत 10 लाख तक का ऋण देने की कवायद जारी है। इसी तरह Bihar के सभी प्रखंडों में वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलने का अवसर देकर रोजगार का मौका भी दिया जा रहा है। वाहन प्रदूषण केंद्रों की स्थापना के लिए राज्य सरकार अधिकतम 50 प्रतिशत या 3 लाख रुपए तक का अनुदान भी देगी। हालांकि ध्यान देने वाली बात यह है कि यह योजना सिर्फ उन्हीं प्रखंडों में मान्य होगी जहां पेट्रोल पंप और सर्विस सेंटर के अतिरिक्त एक भी मोटर वाहन प्रदूषण जांच केंद्र नहीं है। इसका नाम प्रदूषण जांच केंद्र प्रोत्साहन योजना रखा गया है। योजना की स्वीकृति के बाद परिवहन विभाग ने इसको लेकर अधिसूचना एक महीने पहले ही जारी कर दी है। इससे ग्रामीण इलाकों में भी गाड़ियों से होने वाले प्रदूषण को नियंत्रित किया ही जाएगा। इसके साथ ही प्रखंड स्तर पर रोजगार का भी सृजन हो सकेगा, जिसके बाद प्रोत्साहन राशि का भुगतान सड़क सुरक्षा निधि से किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि राज्य में 534 प्रखंड हैं। इनमें तीन सौ सतासी प्रखंडों में 1000 से अधिक प्रदूषण केंद्र चल रहे हैं। अभी भी 140 से अधिक प्रखंड ऐसे हैं जहां प्रदूषण जांच की सुविधा मौजूद ही नहीं है। परिवहन विभाग का यही लक्ष्य है कि योजना की मदद से एक साल के अंदर 1000 और प्रदूषण जांच केंद्र खोलने की कोशिश की जाए। विभाग की इस योजना से लोगों को रोजगार मिल सकेगा। इस प्रोत्साहन राशि से प्रदूषण जांच केंद्र के लिए smoke meter, gas analyser, desktop printer आदि की खरीद की जाएगी। प्रदूषण जांच केंद्र की स्थापना के लिए जिला परिवहन कार्यालय में आवेदन करना होगा। इसके लिए विभाग की वेबसाइट पर विज्ञापन का प्रकाशन होगा।
योजना का लाभ उन्हीं को मिलेगा जो प्रदूषण जांच केंद्र विहीन प्रखंड के स्थायी निवासी होंगे। इसके साथ ही आवेदक मोटर वाहनों के रखरखाव और उसकी सर्विसिंग का व्यवसाय करते हो या मोटर वाहन से संबंधित किसी ट्रेड में आईटीआई हो, जिससे रोजगार की तलाश कर रहे युवाओं को काफी सहूलियत होगी। साथ ही साथ सरकार की मदद से युवा रोजगार से भी जुड़ेंगे, जिसके बाद अब उम्मीद यही की जा रही है कि जो भी युवा रोजगार की तलाश में है उन्हें सरकार की इस योजना का भरपूर फायदा मिले। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।